सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिष शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी जिसको रिस्ता निभाना होता है, वो आपकी हचार गलतियां भी माप कर देता है, जिसको नहीं निभाना होता, वो एक छोटी से गलती पर भी साथ छोड़ देता है गोड़ा प्रथम वही आता है जिसका सवार अच्छा हो परवार वही आगे बढ़ता है जहां मुख्या समस्दार हो यह मत सोचो कि तुम से यह ना हूँ पाएगा बलकि यह सोचो कि मेरे अलावा और कौन कर पाएगा आज का पंचांग 3 फरवरी 2020 देंश शोम मार मंग मास के शुक्ल पक्ष की 9 मीति थी रात्री 9 बचकर 19 मिलट तक रहेगी इसके उपरान दश मीति थी प्रारम होचाईगी कृती का नामक नक्षात्र रात्री 12 बचकर 52 मिलट तक रहेगी इसके उपरान रोहिनी नक्षात्र प्रारम होचाईगी आज का राहुकाल अर्थात असुपसम में सुभ आड़ बचकर तैतिस मिलट सी नौ बचकर चोवन मिलट तक रहेगा आज का भी जीद महुरत अर्थात सुपसम में दो पहर बारा बचकर चोवदा मिलट सी बारा बचकर संतामन मिलट तक रहेगा आज चंद्रमा व्रिशब राशी पर संशार करेगी और आश्यूरिय मकर राशी पर रहेंगी मीर राशी तिन फरवरी दो हशार बेस देन शोम मार आज जब नम्र रहेंगे और दूसरों की स्वार्थ रही सेवा करेंगे दूसरों को संतुष्ट करने के लिए अपना समय इस्थान पैसा और यहां तक की अपना भोजन भी लगाएंगी लोग आपकी इसके लिए तारिप करेंगे लेकिन अपने सिमय निरधारित करें अपने बच्चों पर भी दिहान दें उन्हें कोई संक्रमण हो शकता है घर पर रहें और घर का स्वक्ष भोजन करें आज आप जुबान पर काबू रखें वरना अपने प्रिये जनों को ठेस पहुशा बठींगी बिकार की बाते करने से परहेच करें और अपने रिष्टे को और अधिक मजबूत बनाने की कुशिश करें साथ ही धार रखें कि आप अपने कटू शब्दों से किसी का मूट खराब ना कर दी आज अपने कारे छेत्र में आपको अधिक दिमाग लगाने की अवशकता पड़ेगी क्योंकि वहां कुछ गरबर हो शकती है इसके अतिरिक्त परिवार भी आप से समय की डिमांड करेगा क्योंकि परिवार में कलेश है जिसे आपको सुलजाने का प्रयास करना होगा परिवार के बुजूर्गों का स्वास तभी कमजूर हो शकता है जिससे आप मांशिक रूप से तनाव में रहेंगे आज के दिन को बहुत ही ठंडे दिमाग से आपको आगे बढ़ाना चाहिए तब ही अपने परिस्थेतियों पर आप काबू पाशकती है या तरपर जाने के लिए दिन अधीक अनुकूल नहीं है लव लाइफ की बात करे तू अज कोई अन्यवेक्ति आपके प्यार के जीवन में हस्तच्षेप करने की कोशिश करशकता है यह आप पर निर्भर करता है कि वो कितना सफल हुंगी अगर आप उनकी बातों को सुनते और प्रभावित होते हैं यह आपके प्रेम प्रसंग को नीचे की तरफ धकेल शकता है इसके अलग अगर आप बाहरी वेक्ति के बातों पर ध्यार ना दे तू यह आपके रिस्ते को मजबूत बनाने में मदद कर शकता है करियर की बात करे तू आप लंबे समय से एक ही पर योशना पर काम कर रही है इसलिए आपका दिन आच्छा आपको नीरस लग शकता है यह आपकी प्रगति के लिए हानी कारक है लेकिन जितनी जल्दी होशे के बदलाव लाने के लिए आप कोशिश करें हाला कि तब तक अपने शेह कर्मियों के साथ शोहार दपूर्ण रिस्ते का आनन ले क्योंकि उन में से एक बहुत सुरक्षित रूप से आपको शंगठन सी बाहर कर रास्ता खोचने में मदद कर शकता है सेहत की बात करें तू आप काफी समय से वजन कम करने के बारे में सोच रहे हैं लेकिन आपकी सब नेगी च्छाएं सुन्य हो जाती है क्योंकि आप बहुत शारी स्वादिष्ट चीजों के लालश में आ जाते हैं आज वजन कम करने के लिए अपने डाइट की योजना बनाने और वयाम का संकल पर लेने का अच्छा समय है आप इस काम के लिए विशेशग्यों के सला भी लेने वाले हैं और इस काम में आपका काफी पैसा भी खर्श होगा आज का टिप्स आज आप शंकर भगवान ची के अराधना करें जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ते रहीं आपका देश शुब हो